हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच आईपीएल का जो मैच नंबर 12 खेला जाएगा, डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो कहीं पे भी आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। कल के मैचअप्स की बात करूं, जो चीजें मैंने आपको बताई थी सेम टू सेम आपको चीजें मैच में देखने को मिली थी। क्रुणाल पांड्या आपको बोला गया था भाई स्पेशली वीडियो के अंदर कि अपनी टीम में आज के मैच में ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, अच्छी यूनिक पिक रहेगा। और भाई क्रुणाल पांड्या ने किस प्रकार का परफॉर्मेंस करके दिखाया वो आप लोग कल के मैच में देख चुके होंगे। बाकी मेरे जो विनिंग स्क्रीनशॉट है वो आप लोग हमारे Telegram Channel पर भी देख पाओगे। जबरदस्त विनिंग कल के मैच में करी है। कल के मैच में क्या हर आईपीएल के मैच में हम लोग जबरदस्त विनिंग्स करके जा रहे हैं, ठीक है। वीडियोस कंप्लीट देखोगे और इंफॉर्मेशन को गेन करने के बाद टीम बनाओगे, श्योरली आपको बोल सकता हूं आप लोग एक तरफा विन करके जाओगे। आईपीएल इतिहास की दो सबसे बड़ी टीम्स, एक साइड रहेगी मुंबई इंडियंस तो दूसरी साइड रहेगी धोनी की चेन्नई सुपर किंग्स। भाई दोनों टीम्स के बीच में तगड़ा मैच आपको आज देखने को मिलने वाला है। वेन्यू रहेगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई का। थोड़ी सी चीजें फेवर में जा सकती है अगर मैं मुंबई इंडियंस की बात करूं, क्योंकि होम वेन्यू के ऊपर आपको मैच खेलती हुई दिखेगी। दोनों टीम्स की जो प्रॉब्लम है वो इनकी थोड़ा सा गेंदबाजी डिपार्टमेंट पे रहेगी, बाकी बॉलिंग बैटिंग अगर देखोगे वो दोनों टीम्स की आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो डिटेल में कवर करेंगे, ध्यान से वीडियो देखना, कहीं पर भी आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। आगे बढ़ते दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दूं, अगर आप लोग हमारे Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े हो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाओगे आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का। Anku Rao डबल नाइन हमारा Telegram Channel है, लेकिन इसी नाम से बहुत सारे फेक चैनल है, ज्वाइन मत करना फेक चैनल को। ओरिजिनल Telegram Channel आपको ज्वाइन करना है, या तो वीडियो के comment सेक्शन से ज्वाइन करो, वहां पे भी लिंक है, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। ओरिजिनल Telegram Channel को ज्वाइन करना, टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंज किया जाएगा, आपको टेलीग्राम पे सारी अपडेट्स मिलेगी। जरूर ज्वाइन कर लेना, comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे आपको लिंक मिल जाएगा। आगे चलते दोस्तों मैच की बात करेंगे। वेन्यू रहेगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई। टोटल 104 मैच हुए, 48 विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, 56 विन करे सेकंड बैटिंग ने। एवरेज जो स्कोर है पहली इनिंग का एक सौ सड़सठ के आसपास है। नॉर्मली कंडीशंस यहाँ पे बैट्समैन को फेवर करती है, छोटी बाउंड्रीज आपको मिलेंगी। और यहाँ पे सेकंड बैटिंग की बात करूँ, थोड़े से मैचेस ज्यादा विन करे as compare to first batting, लेकिन उतना ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा नहीं, क्योंकि दोनों अगर इनिंग की बात करूं आपको विकेट का जो बिहेवियर रहेगा लगभग सेम देखने को मिलेगा और रन्स यहाँ पे मैक्सिमम बनते हैं, वो भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान देना। तो बैट्समैन के ऊपर ज्यादा फोकस करके चल सकते हो। स्कोरिंग पैटर्न देखोगे 190 प्लस 20 बार स्कोर बन चुका, 170 से एक सौ नवासी के बीच में 33 बार, दोनों को ऐड करूंगा लगभग 53 मैच में ऐसा हुआ जहां पे 170 प्लस का स्कोर बना है। आप लोग मान के चलो कंडीशंस बैट्समैन को फेवर करेगी, और वैसे भी आईपीएल है भाई, तो आईपीएल के अंदर तो विकेट वैसे भी बैटिंग के फेवर में बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान में देना और बैटिंग के ऊपर आप लोग थोड़ा ज्यादा फोकस कर सकते हो। आगे चलते हैं, रिसेंट मैचेस देखोगे अगर आप लोग इस वेन्यू पे लास्ट मैच 22 मई 2022 को हुआ था, जहां पे जो मैच हुआ था वो सनराइजर्स हैदराबाद और किंग्स इलेवन पंजाब यानी कि पंजाब किंग्स के बीच में था। हैदराबाद ने एक सौ सत्तावन करे, पंजाब ने 160 बना के चेज किया 5 विकेट से। सेकंड मैच देखोगे 21 मई 2022 दिल्ली कैपिटल्स 159, मुंबई इंडियन ने 160 बना के चेज कर दिया 5 विकेट पे। थर्ड मैच में देखोगे गुजरात ने एक सौ अड़सठ करे, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर 170 बना के चेज करके गई। फोर्थ मैच में सनराइजर्स हैदराबाद एक सौ तिरानवे, मुंबई इंडियंस एक सौ नब्बे।
लेकिन यहाँ पे तीन रन से मैच को विन किया। अब पिछले अगर मैं चार मैच की बात करूं, आप लोग अपने सामने क्लियरली देख पाओगे जो तीन मैच है वो भैया एक तरफा यहाँ पे first batting sorry second batting ने विन करे, जबकि सिर्फ एक सिंगल मैच यहाँ पे बैटिंग पहले वाली टीम विन कर पाई है। और यही चीज मैंने आपको पीछे समझाने की कोशिश करी कि भाई यहाँ पे ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा फर्स्ट बैटिंग या फिर सेकंड बैटिंग से, रन्स जरूर बनेंगे। अब बैटिंग के ऊपर डिपेंड करता है दोनों टीम्स की कि वो किस प्रकार की बल्लेबाजी इस वेन्यू पे करके दिखा पाएंगे। बाकी रन्स तो इस वेन्यू पे जरूर आपको बनते हुए दिखेंगे। आगे चलते हैं हेड टू हेड मैच की बात करें, दोनों टीम्स के बीच में चौंतीस मैचेस हुए, मुंबई ने बीस विन करे, चेन्नई ने चौदह विन करे। थोड़ा पीछे दिखेगी चेन्नई सुपर किंग्स की टीम, लेकिन जो सबसे बड़ी कमजोरी आपको दिखेगी चेन्नई की वो रहेगी भाई इनका बॉलिंग डिपार्टमेंट, क्योंकि बॉलिंग इनके पास में बिल्कुल आप लोग ये मान के चलो कि खत्म ही है भाई, कहीं है ही नहीं गेंदबाजी डिपार्टमेंट इनके पास में। अगर मैं इस आईपीएल की बात करूं, मुंबई के पास में भी उतनी बढ़िया गेंदबाजी नहीं है, लेकिन एज कंपेयर टू चेन्नई आपको फिर भी अच्छी गेंदबाजी मिल जाएगी, क्योंकि जोफ्रा आर्चर है, जैसन बेरेंडोर्फ जैसे मेन गेंदबाज उनके पास में रहेंगे, लेकिन चेन्नई के पास में तो भाई वो भी नहीं है, जितने भी है नए लड़के हैं। सिर्फ अगर मैं दीपक चाहर को छोड़ दूं ना तो किसी के पास में उतना ज्यादा एक्सपीरियंस इनके फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी कमजोरी चेन्नई की आपको ये देखने को मिलेगी। लास्ट जो मैच वो दोनों टीम्स के बीच में दो हज़ार बाईस के आईपीएल का था, जो कि बारह मई को था। चेन्नई ने सत्तानवे करे, मुंबई ने चेज कर दिया एक सौ तीन बना के। सेकंड मैच मुंबई एक सौ पचपन, चेन्नई एक सौ छप्पन बना के चेज करके गई। थर्ड मैच देखोगे चेन्नई एक सौ छप्पन, मुंबई ने एक सौ छत्तीस बनाई, ठीक है। तो ये पिछले तीन ही मैच है, लेकिन ओवरऑल देखोगे आंकड़े तो भैया मुंबई थोड़ी आगे दिखेगी आपको अगर मैं चेन्नई के साथ में कंपेयर करूंगा। आगे बढ़ते दोस्तों, Vision11 को अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड करके खेलना स्टार्ट कर सकते हो। पहली बार अगर आप लोग साइन अप करोगे आपको पांच सौ रुपये का कैश बोनस भी मिलेगा। दूसरी चीज, मान लीजिए अगर आपने भैया टीम्स बना ली लेकिन आप लोग कॉन्टेस्ट ज्वाइन नहीं कर पा रहे, टाइम जो है वो काफी कम बचा है, तो आप लोग क्या करोगे, एक सिंगल क्लिक में यहाँ पे दो सौ तक यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, एक सिंगल क्लिक करो और जितनी मर्जी आप लोग यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे तो टाइम भी आपका काफी ज्यादा यहाँ पे बच जाएगा, ठीक है। आगे चलते आज के मैच की मेनली बात करूं, Vision11 आपके लिए पैंतीस लाख की मेगा ग्रैंड लीग लेके आया है, तो जाइए फटाफट अपना टीम बनाइए और भैया खेलना स्टार्ट कर दीजिए। फर्स्ट रैंक चाहिए मुझे इसी Anku Rao फैमिली से। पचास हजार का आपके लिए फ्री का गिव अवे भी रहेगा, तो फ्री के गिव अवे में भी आपको पार्टिसिपेट जरूर करना है, ठीक है, क्योंकि कोई भी मौका आपको छोड़ना नहीं है, बेस्ट अपना यहाँ पे परफॉर्मेंस करके दिखानी है। तो Vision11 अगर आपने डाउनलोड नहीं किया, फटाफट जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा भाई, जाके ज्वाइन कर सकते हो, जाके डाउनलोड करके और खेलना स्टार्ट कर सकते हो। आगे चलते दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मुंबई की प्लेइंग इलेवन देखते हैं, जो कि लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है। इस मैच में चेंजेस हो सकते हैं वो ध्यान में रखना। लेकिन मुंबई की बात करूं, according to last match Rohit ने एक किया था, ईशान किशन ने दस, कैमरन ग्रीन पांच। एक बार फिर से मेरे हिसाब से अगर वन डाउन बैटिंग करेंगे बहुत अच्छी यूनिक पिक आपके लिए बनके जाएंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी जरूर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि सामने अगर सीएसके की टीम है तो उनके पास में गेंदबाजी उतनी बढ़िया है नहीं, और कैमरन ग्रीन आज के मैच में मे भी हो सकता है अच्छा परफॉर्मेंस आपको करके जरूर दे, तो आप लोग अपनी टीम में ऐसे डिफरेंशियल कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में कैमरन ग्रीन को जरूर ट्राई कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव पंद्रह, तिलक ने चौरासी की बढ़िया पारी थी और उस मैच के जब मैंने वीडियो कवर करी थी आपको स्पेशली बोला था तिलक को आप लोग अपनी टीम में डिफरेंशियल ट्राई कर लेना, उसी मैच में चौरासी रन की नोट आउट पारी आई, ठीक है। तो वीडियो के ऊपर फोकस क्या करो, जो चीजें आपको वीडियो में बताई जाती है ना भाई ध्यान से सुना करो, ठीक है। नेहाल वाधेरा इक्कीस करे, टिम डेविड ने चार, इतने नीचे बैटिंग क्यों कराई मेरी समझ से बाहर, इस बंदे को थोड़ा और ऊपर बैटिंग यहाँ पे मिलनी चाहिए। ऋतिक शौकीन पांच रन प्लस कोई विकेट नहीं, अरशद ने एक विकेट पंद्रह रन की पारी, Piyush Chawla wicketless, Jofra Archer wicketless, Jason Behrendorff wicketless. ये है भैया अगर बात करूं यहाँ पे मुंबई की टीम लास्ट मैच के अकॉर्डिंग, इनके जो मेन पिक्स रहेंगे रोहित रहेंगे, किशन रहेंगे, ग्रीन रहेंगे, उसके बाद सूर्य कुमार यादव। तिलक की इंपॉर्टेंस बढ़ेगी इस मैच में क्योंकि लास्ट मैच में पारी उस लेवल की खेल के आया, ठीक है। गेंदबाजी डिपार्टमेंट जोफ्रा आर्चर और जेसन बेहरेनडॉर्फ, इनके मो जो मेन तेज गेंदबाज रहेंगे वो आपको ये देखने को मिल जाएंगे। आगे चलते दोस्तों हम लोग यहाँ से बात करेंगे। सबसे पहले देखो यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स गलत मेंशन हो रखा है भाई, चेन्नई सुपर किंग्स की ये टीम है, ठीक है। डेवन कॉनवे ने लास्ट मैच सैंतालीस, ऋतुराज गायकवाड़ दोनों मैच में तगड़ी पारी अगर आप लोग देखोगे, पहले मैच में 92 की पारी, दूसरे मैच में 57 की पारी। आज के मैच में कैसा खेलेंगे वो देखो कह नहीं सकते, लेकिन उम्मीद करेंगे आज के मैच में एक बार फिर से इनके बल्ले से एक अच्छी पारी आपको जरूर देखने को मिल सकती है। Shivam Dube last match one down batting करवाई गई, पहले मैच में 19 करे थे, दूसरे मैच में 27 करे थे। मोइन अली ने 23 प्लस लास्ट मैच क्या कमाल की गेंदबाजी थी भाई, चार विकेट जो इन्होंने निकाले ना, पूरा गेम चेंज करके रख दिया। मेरी टीम में वाइस कैप्टन थे और वीडियो जब मैंने कवर करी थी आपको स्पेशली बोला था, अगर आप लोग रेगुलर बेस पे मेरी वीडियोज फॉलो करते होंगे ना, कंप्लीट अगर आप लोग वीडियो देखते होंगे तो आपको क्लियर पता होगा कि मैंने मोइन अली के बारे में स्पेशली बोला था इस मैच की सबसे बड़ी डिफरेंशियल पिक बनेगा। चार विकेट बंदे ने निकाले थे और एक तरफा सारे कॉन्टेस्ट विन करवाए थे। बेन स्टोक्स अब तक फ्लॉप देखने को मिले, लेकिन जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है चेन्नई के लिए वो ये कि भैया लास्ट मैच इन्होंने एक ओवर की गेंदबाजी करवाई थी, हो सकता है इस मैच में आपको ज्यादा ओवर करते हुए भी दिखेंगे, ठीक है। उसके बाद में अंबाती रायडू सत्ताईस की नोट आउट पारी, रविंद्र जडेजा कुछ खास कर नहीं पाए, लेकिन इस मैच में जडेजा की इंपॉर्टेंस बढ़ेगी। क्यों बढ़ेगी, आगे जब आपको मैचअप्स दिखाऊंगा ना अभी, तब आपको चीजें और अच्छे से क्लियर हो पाएंगी। धोनी ने बारह करे, मिचेल सेंटनर एक विकेट, दीपक चाहर अब तक विकेटलेस है दोनों मैच में, हंगारगेकर पहले मैच में तीन विकेट, तुषार देशपांडे अब तक टोटल तीन विकेट यहाँ पे निकाल चुके हैं। तो ये रहेगी चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। गेंदबाजी डिपार्टमेंट देखोगे थोड़ा सा कमजोर दिखेगा। एक्सपीरियंस की बात करूं, चाहर के पास में है, मिचेल सेंटनर के पास में है, जडेजा के पास में, बेन स्टोक्स और मोइन अली के पास में एक्सपीरियंस दिखेगा। लेकिन जो मेन फास्ट बॉलर इनके हंगारगेकर और यहाँ पे भैया तुषार देशपांडे, इनके पास में एक्सपीरियंस थोड़ा सा कम है। ये नई लड़के किस प्रकार की गेंदबाजी करेंगे भाई मुंबई के सामने, वो देखना काफी ज्यादा दिलचस्प बनने वाला है। आगे चलते दोस्तों यहां से हम लोग बात करते हैं भाई मैचअप्स के बारे में, बैट्समैन वर्सेस बॉलर्स के मैचअप्स, जो कि अपनी सबसे फेवरेट चीज होती है। तो सबसे पहले मुंबई इंडियंस के बैट्समैन की अगर मैं बात करूंगा यहां से भैया चेन्नई सुपर किंग्स के बॉलर्स के सामने, तो आप लोग देख पाओगे रोहित की बात करेंगे सबसे पहले, दीपक चाहर के सामने बयालीस गेंद में इक्यावन रन और दो बार आउट हो चुके। बयालीस गेंद में केवल इक्यावन रन, मतलब कहीं ना कहीं ये चीज हमें ये दिखाती है कि भाई दीपक चाहर के सामने रोहित को स्टार्टिंग में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि बयालीस गेंद में केवल इक्यावन रन होना किसी भी टी ट्वेंटी मैच में मैं उतना ज़्यादा कुछ खास समझूंगा नहीं, जिसमें दो बार अपना ये विकेट भी दे चुके हैं, वो सबसे बड़ी चीज़ रहेगी। जडेजा के सामने तो और ज़्यादा इनके आंकड़े आपको खराब मिलेंगे। अस्सी गेंद में तिरासी रन और तीन बार आउट हो चुके। तो क्या यहाँ पे एम एस धोनी भाई रविंद्र जडेजा को गेंदबाजी कराएंगे रोहित के सामने स्टार्टिंग में छह ओवर के पावर प्ले के अंदर, वो देखना काफी ज्यादा दिलचस्प बनने वाला है, क्योंकि ऑप्शंस की कमी है नहीं चेन्नई के पास। तो मेरे हिसाब से गेंदबाजी करा लेनी चाहिए, क्योंकि भैया क्या पता विकेट मिल जाए और विकेट निकाला तो सबसे बड़ी चीज रहेगी इस मैच में। मिचेल सेंटनर के सामने एक बार आउट हुए, ग्यारह गेंद में नौ रन से। बेन स्टोक्स के सामने बारह गेंद उन्नीस रन से एक बार आउट हुए। अली के सामने बारह गेंद में इक्कीस रन से एक बार आउट हो चुके। लेकिन जो सबसे बड़ी मुझे प्रॉब्लम समझ आई रोहित की, वो या तो दीपक चाहर के सामने रहेगी या फिर रविंद्र जडेजा के सामने। दीपक चाहर को तो इनको फेस करना पड़ेगा क्योंकि ओपन करना आएंगे और चाहर भाई चेन्नई की साइड से स्ट्राइकर गेंदबाज रहेंगे। अब जडेजा के किस पोजीशन पे यहाँ पे गेंदबाजी करवाएगी चेन्नई की टीम, वो देखना पड़ेगा क्या रोहित के सामने यूज करेगी या फिर नहीं करेगी। लेकिन स्टैट्स देखने के बाद में, मैचअप्स देखने के बाद इतना क्लियर है कि रोहित को जडेजा के सामने दिक्कत तो बॉस यहाँ पे जरूर होने वाली है। उसके बाद ईशान किशन की बात करें, सेंटनर के सामने ग्यारह गेंद में पांच रन से एक बार आउट हुए, स्टोक्स के सामने बारह गेंद में बारह रन से और एक बार आउट हो चुके हैं। बाकी गेंदबाजों के सामने अपना विकेट इन्होंने अब तक नहीं दिया है, ठीक है। मतलब एक चीज मैं और यहाँ पे अगर थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश करूं, रविंद्र जडेजा करेंगे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी और यहाँ पे भैया मिचेल सेंटनर भी करेंगे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी। हो सकता है रोहित का विकेट जडेजा को ना जाके यहाँ पे मिचेल सेंटनर के अगेंस्ट भी जा सकता है, जो कि इनको ऑलरेडी एक बार आउट वैसे भी कर चुके हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फोकस करना आप लोग। आगे चलते दोस्तों, यहां से बात करते हैं सूर्य कुमार यादव की। दीपक चाहर चवालीस गेंद छप्पन रन एक बार आउट हुए, उतना कुछ खास मैं कहूंगा नहीं क्योंकि चवालीस गेंद में सिर्फ एक बार आउट हुए, लेकिन रन भी देखोगे आप लोग उतना ज्यादा भाई करे नहीं है अगर टी ट्वेंटी के हिसाब से देखा जाएगा। जडेजा के सामने इनको भी प्रॉब्लम है, पचपन गेंद में तैंतालीस रन से तीन बार आउट हो चुके हैं, तो इस चीज के आप लोग एक बार थोड़ा सा फोकस जरूर करके चलना। यहाँ पे जडेजा आपको रोहित के केस में भी अच्छा करते हुए दिखे थे, जडेजा आपको सूर्य कुमार यादव के केस में भी बढ़िया करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे तीन बार सूर्य को आउट कर चुके हैं और तीन बार रोहित को आउट कर चुके हैं, तो ये सबसे बड़ा ट्रंप पिक बन सकते हैं आज के मैच भी। लेकिन भाई एक दो बार इनको रन्स पड़ गए ना तो फिर इनका शायद आपको तीसरा ओवर दिखे भी ना, वो भी थोड़ा सा इशू रहेगा, लेकिन रिस्क तो बॉस लेना पड़ेगा, बिना रिस्क के तो देखो बात बनने नहीं वाली, ठीक है। मिचेल सेंटनर इक्यावन गेंद में सैंतालीस रन से एक बार इनको आउट कर चुके, तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने कहीं ना कहीं आपको सूर्य कुमार की भी थोड़ी सी कमजोरियां देखने को जरूर मिल जाएगी, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पिक है वो है दोस्त यहाँ पे रविंद्र जडेजा, ठीक है। उसके बाद तिलक की बात करूँ, ज्यादा किसी को फेस करा नहीं और ना किसी गेंदबाज के सामने अब तक अपना विकेट दिया। अब जो मेन प्लेयर है मेरे हिसाब से मुंबई के चार, वो मैंने आपको दिखा दिया, बाकी नीचे तो टिम डेविड भी है और भी प्लेयर है, लेकिन उन्होंने ऐसे गेंदबाज अब सामने वाली टीम्स में काफी नई लड़के जिन्होंने उतना ज्यादा आईपीएल भी नहीं खेला, उतना ज्यादा इन बल्लेबाजों ने उनको फेस भी करा नहीं है, तो सिर्फ दो चार गेंद के बेस पे हम लोग किसी प्लेयर को जज करेंगे नहीं, तो उस वजह से मैंने जो मेन चार प्लेयर है यहाँ पे सिर्फ उनके स्टेट्स आपको दिखाई है, ठीक है। आगे चलते दोस्तों यहाँ से बात करेंगे अभी चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाजों की। यहाँ से सबसे पहले एक चीज क्लियर कर दूं, ऋतुराज गायकवाड़, डेवन कॉनवे जिनके मैचअप्स आपको मिलेंगे नहीं, क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि भाई उन्होंने किसी भी गेंदबाज को जो कि मुंबई की टीम में फिलहाल आपको देखने को मिलेंगे उनको ज्यादा फेस करा नहीं है, ठीक है।
एक दो गेंदबाजों को फेस किया, लेकिन उनके सामने भी दो चार गेंदें खेली, तो उस वजह से मैंने उनके मैचअप्स आपको दिखाई नहीं, क्योंकि खास कुछ दिखाने लायक उनके बारे में था नहीं, ठीक है। तो मैं मेन यहाँ पे मोइन अली के ऊपर आऊंगा। सबसे पहले बैरेंडोर्फ के सामने पांच गेंद में सोलह रन से आउट नहीं हुए और आर्चर के सामने भी अब तक आउट नहीं हुए, जबकि पीयूष चावला के सामने भी अब तक आउट नहीं हुए, ठीक है। तो ये किसके सामने विकेट दे जाए, वैसे भी मोइन का कह नहीं सकते क्योंकि हिटिंग के ऊपर ज्यादा फोकस रहेगा, ये किसी भी गेंदबाज को अपना विकेट देके जा सकते हैं या फिर किसी भी गेंदबाज के अगेंस्ट ये रन करके जा सकते हैं। लेकिन जो मेन चीज आएगी बेन स्टोक्स, जेसन बेहरेनडॉर्फ छह गेंद में दो रन से एक बार आउट हुए। पीयूष चावला दोस्त बहुत कम लोग फोकस करेंगे, ध्यान रखो, आठ गेंद में छह रन से दो बार आउट कर चुके हैं और पीयूष चावला आगे भी आपको दिखेंगे। जब मैं अदर प्लेयर के मैचअप्स दिखाऊंगा तो आज के मैच की अच्छे यूनिक पिक हो सकते हैं अगर मुंबई की टीम इनको खिलाए और अगर इनके चार ओवर कंप्लीट कराए, क्योंकि स्टोक्स को देखोगे अब तक दो बार आउट कर चुके केवल आठ गेंद के अंदर, ठीक है। और स्टोक्स वैसे भी अच्छी फॉर्म में है नहीं, दो मैच में ऑलरेडी फ्लॉप जा चुके हैं, तो आज के मैच में या तो स्टोक्स आपके लिए डिफरेंशियल बन जाएगा अगर बढ़िया पारी खेल जाए, या फिर भैया पीयूष चावला आपके लिए डिफरेंशियल बन जाएगा अगर विकेट निकाल दे चेन्नई की टीम के प्लेयर्स के। नॉर्मली बता दूं चेन्नई मेरी फेवरेट टीम है, मैं जरूर चाहूंगा चेन्नई सुपर किंग्स इस मैच को विन करे। बाकी यार क्रिकेट बढ़िया खेलेगी जो टीम वो देखो मैच को विन करेगी, ठीक है। तो पीयूष चावला के सामने थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे बेन स्टोक्स को देखने को मिल सकती है। आगे चलते हैं दोस्तों, यहाँ से बात करते हैं चेन्नई के दूसरे बल्लेबाज जो कि अंबाती रायडू रहेंगे। पीयूष चावला यहाँ पे भी दिखेंगे बॉस आपको 49 गेंद में 76 रन से छह बार आउट कर चुके हैं। ये चीज क्लियरली एक चीज दिखा रही है अपने को कि पीयूष के सामने यहाँ पे अंबाती रायडू को तो बहुत सारी प्रॉब्लम है बॉस, क्योंकि छह बार आउट होना किसी भी टी ट्वेंटी मैच में केवल 49 गेंद में वो क्लियरली दिखाएगा बल्लेबाज की कमजोरी क्या है। तो पीयूष चावला एक बार फिर से आपको अच्छा करते हुए दिखेंगे सीएसके के बैट्समैन के सामने। तो क्या आज के मैच के डिफरेंशियल पिक रहेंगे आपके लिए ग्रैंड लीग में या फिर स्मॉल लीग में, ट्राई जरूर कर सकते हो, रिस्क तो बॉस लेके चलना पड़ेगा क्योंकि मैचअप्स अपने पास में क्लियर है। उसके बाद में ज्यादा किसी के सामने इन्होंने फेस किया नहीं है। बेरेंडोर्फ के सामने एक ही गेंद खेली, पहली ही गेंद में अपना विकेट देके गई। आर्चर के सामने भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि तेरह गेंद में केवल चार रन से और दो बार आउट हुए। तो आज के मैच में रायडू के चलने के चांसेस तो बहुत थोड़े कम दिख रहे हैं क्योंकि सामने आपको तीन क्वालिटी गेंदबाज मिलेंगे और तीनों के सामने रायडू के आंकड़े थोड़े से खराब जरूर दिखेंगे, ठीक है। लेकिन क्रिकेट है, हो सकता है आज के मैच में मैचअप्स काम ना भी आए तो वो भी चीज देखने को मिल सकती है, बट हमें तो अगर मैचअप्स में चलना है तो वो थोड़ा सा रिस्क तो लेना पड़ेगा। उसके बाद एमएस की बात करेंगे, यहाँ पे भी देखोगे पीयूष चावला आपको एक बार फिर से दिखेंगे, तिरसठ गेंद में पिचासी रन से और दो बार आउट इनको कर चुके हैं। तो पीयूष चावला यहां दिखेंगे, पीयूष चावला आपको यहां पे भी दिखेंगे और पीयूष चावला बॉस आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाऊंगा तो बेन स्टोक्स के केस में भी दिखेंगे, ठीक है। तो पीयूष चावला आज के मैच की ग्रैंड लीग के डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। रविंद्र जडेजा आपके लिए दूसरी मोस्ट इंपोर्टेंट पिक आज के मैच में बन सकते हैं। रोहित को बहुत सारे बंदे भाई अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी करेंगे, लेकिन रोहित के आंकड़े एक बार फिर से दिखा दूं अगेंस्ट रविंद्र जडेजा और अगेंस्ट यहाँ पे दीपक चाहर थोड़ी प्रॉब्लम इनको है, तो आप लोग एज ए नॉर्मल अपनी टीम में रखना चाहो रख सकते हो क्योंकि सिलेक्शन बेस्ड प्लेयर बन जाएंगे तो लेके चल सकते हो, लेकिन कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में थोड़ा सा बच के चल सकते हो, वो थोड़ा सा ध्यान देना अगर आप लोग मैचअप्स के अकॉर्डिंग टीम बनाओगे। भावनाओं में बहके टीम बनानी है तो आप लोग भी रोहित को as a captain vice captain try कर सकते हो, वो फिर आपकी अपनी चॉइस रहेगी।
सभी के मैचअप्स आपको दिखा चुका हूं। अभी हम लोग आगे चलेंगे, यहां से बात करेंगे दोस्तों अपनी जो टीम रहेगी इस मैच की वो किस प्रकार रहेगी। मेरी जो टीम है फिलहाल डेमो टीम है, ये मैं आपको क्लियर कर दूं, ठीक है। बाद में मत बोलना कि भाई ये टीम थी वो टीम थी, ठीक है। सिर्फ डेमो टीम है। अगर मैं इस टीम में कोई भी चेंजेस करूंगा Telegram Channel पर आपको सारी अपडेट्स मिलेगी, वो ध्यान रखना। जो भी फाइनल टीम रहेगी जिसके साथ मैं ज्वाइन करूंगा वो आपको सिर्फ टेलीग्राम पर मिलेगी। ईशान किशन, डीवन कॉनवे मेरे पास में रहेंगे। विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट से ऋतुराज गायकवाड़, रोहित शर्मा और सूर्यकुमार यादव मेरे पास रहेंगे बैटिंग डिपार्टमेंट से। कैमरन ग्रीन, मोइन अली और बेन स्टोक्स रहेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से, तो जैसन बेरेंडोर्फ, दीपक चाहर और जोफ्रा आर्चर मेरे पास में रहेंगे यहाँ पे भैया बॉलिंग सेक्शन से। दो पिक्स जो कि मैं आपको बता चुका हूँ दोनों आपको इस टीम में देखने को मिलेंगे नहीं, वो रहेगी भाई सबसे पहले तो रविंद्र जडेजा, दूसरी रहेगी पीयूष चावला की, ठीक है। उनके साथ में मैं जा सकता हूं, लेकिन टोटली चीजें डिपेंड करती है टॉस के ऊपर, टॉस कौन सी टीम विन करेगी, पहले बैटिंग सेकंड बैटिंग कौन सी टीम कर रही है, उस हिसाब से मैं पीयूष चावला को रविंद्र जडेजा को सोचूंगा कि टीम में पिक करूं ना करूं। लेकिन ग्रैंड लीग के लिए तो आपको टॉप के पिक्स दोनों मिल जाएंगे, तो ग्रैंड लीग की टीम में तो जरूर ट्राई करना। लेकिन देखो थोड़ा सा प्रॉब्लम पता है क्या है, उनको मैं टीम में तो पिक कर लूं, लेकिन यार ओवर्स की थोड़ी प्रॉब्लम है कि उनके ओवर कितने करवाए जाएंगे। हो सकता है जडेजा के ओवर कंप्लीट ना हो, जैसा कि भाई लास्ट मैच में नहीं हुए थे, ठीक है। पीयूष चावला हो सकता है वो भी अपने ओवर कंप्लीट ना करे, तो वो थोड़ा इशू है, उस वजह से फिलहाल मैं उनको इस टीम में पिक नहीं कर रहा हूं। लेकिन जैसे ही इनके फाइनल लाइनअप्स आएंगे उनके बाद में थोड़ा बहुत क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन इनके मेन गेंदबाज रहेंगे और किसके ओवर कंप्लीट करने के चांसेस रहेंगे। उसके अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे जडेजा को और यहाँ पे पीयूष चावला को अगर टीम में पिक करना पड़ेगा तो मैं आपको टॉस के बाद जरूर अपडेट करूंगा, ध्यान रखना। बाकी आपको बिल्कुल सेम चलने की जरूरत नहीं है, अपने अकॉर्डिंग चेंज करके आप लोग पीयूष चावला और रविंद्र जडेजा को इस टीम में जरूर पिक कर सकते हो, ठीक है। कैप्टनसी जहां पे कैमरन ग्रीन को रहेगी, वाइस कैप्टनसी मोइन अली को रहेगी, चेंज करके अच्छी ऑप्शंस आपको मिल रही है। रोहित को ट्राई कर लो, सूर्य कुमार को ट्राई कर लो, किशन को ट्राई कर लो, कॉनवे को ट्राई कर लो, गायकवाड़ को ट्राई कर लो, ये टॉप के पिक्स आपको मिलेगी। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में किसी के साथ में भी जाओ जिसको आपका दिल करे। रिस्की पिक्स की बात करूं, बेन स्टोक्स रहेंगे, शिवम दुबे रहेंगे और यहां से भैया जोफ्रा आर्चर अगर एमआई पहले गेंदबाजी कर रही है, ठीक है। ये थोड़ी सी यूनिक पिक्स रहेंगे। बाकी इसमें अगर आप लोग ऐड करना चाहो पीयूष चावला को और रविंद्र जडेजा को, वो आपके लिए ग्रैंड लीग में ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएंगे as a captain vice captain. Small league में आप लोग उनको नॉर्मली अपनी टीम में लेके जरूर चल सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। पसंद आए तो भाई वीडियो को यार लाइक जरूर कर देना, ठीक है। लाइक में बहुत कंजूसी करते हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े हो भाई ज्वाइन कर लेना, ये Telegram Channel है, कोई भी अपडेट्स होंगे तो उसके बाद फाइनल टीम में चेंजेस होंगे, आपको सारी अपडेट्स इसी Telegram Channel पर मिलेंगे, ठीक है। comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करे।